हेलो एवरिवान वेल्कम टो बैक माई चैनल राइट ओल जी का खाना का जाना में आपका स्वागत है तो आज हम फ्रेंड्स बनाने जा रहे हैं खट्टा मीठा कद्दू जो की बहुत ही स्वाधिश्ट बनने वाला है वो भी भंडारे में जो टेस्ट आता है वही टेस्ट हम आपके स्वाव लेकर आएंगे अपने कद्दू में तो इसी श्टैल में हम अपना कद्दू बनाने वाले हैं तो वह विना चीवल बनता है वह बहुत अचा टेस्ट आता है तो हम बंडारे स्टाइल में बना रहे हैं तो इसलिए हम इसे बिना च्छीले ही कट कर लेंगे तो फ्रेंट्स हमारा कद्दू कट हो गया है तो हम इसे बॉयल में अट कर लेंगे और इसके बाद जो है हम इसे कद्दू को कट कर लिया है इसके बाद हरीमेच कद्दू हमारा कटके तयार है हरी में चो टमाटर लेंगे इन्हें भी हम कट कर लेंगे क्योंकि प्रेंट्स हम इसमें प्याज लेसन का यूज नहीं करेंगे क्योंकि भंडारे में प्याज लेसन का यूज नहीं होता है तो वही इस टायर में हम बना रहे हैं तो इसमें प्यार लेशन का यूस बिल्कुल भी नहीं करेंगे तो जो है एक टमाटर मीडियन साइज का लिया है पेस्ट के लिए वैसे हम इसमें जो है सूफी खटाई को एड़ करने वाले हैं जो खड़ी खटाई होती है तो ये कदू टमाटर मेच मारी कट के लेटी तो इसके बाद हमने कड़ाई लखी है ओ मैं और जो है समय उयल एड़ करेंगे ऐसके जो हम मैं तीन चमचा ऊइल एड़ करेंगे दो से त्यंद बड़ी चमस और एट किया है इसके बाद जो हम इसमें मैथी दाना एड़ करेंगे छोंके लिए मैथी आना क्योंकि जो है कद्दू हमेशे मैथी दाने मेंजी चुकता है जीरे में नहीं चुकता है अगर आपको जीरे भी डालना तो थोड़ा सा एड़ कर सकते हैं बट मैथी डाना यूज करें इसके बाद हरी मलची एड़ कर देंगे जो हमने काट के रखी दी और इसके बाद कद्दू को काट के दूख के रखा तब वह एड़ कर देंगे कि और हम इसे जो हैं कि पूरा कद्दु एड कर दिया है और इसे हम अच्छे से dibujतु अच्छा फ्रई करेंगे और इसे हम थोड़ी थोड़ी दिर में चलाते रहेंगे जिससे कद्दु हमारा अच्छे प्रेंड्स हम खटाई ले ले nderागे. इसके बाद सूखी हुई इसुए थोड़ा पानी अट करके रखेंगे, जिससे हमारी सूखी खटाई है थोड़ी गल जाए. इससे फूल जाए है. इसके बाद हमारा ये कद्दू जो है फ्राई हो रहा है तीरे-दीरे तो यह हमारा जो कद्दू फ्राई हो चुका इसके बाद गुर्ड दिया है खटाई ली है इसमें मीठे बन के लिए हम गुर्ड अट करेंगे इसके बाद हम जो है कद्दू में मसाले अट करेंगे दो चमच सुका धनिया पाउडर एक से दियर चमच लाल मिल्ची पाउडर और आदा चमच फिर हल्दी पाउडर एट करेंगे इसके बाद जो है हम इसमें नमक एट करेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक एट करेंगे क्योंकि जो है नमक अपने टेस्ट अकॉर्डिंग ही एड़ करें कि कोई कम खाता है कोई ज़्यादा खाता है इसे साब से ही तो हमने एक सी डिल चमज नमक एड़ किया है आप अपने स्वाद अनुसार करें इसके बाद हम इसमें जो है थोड़ा सा गरम मसाला एड़ करेंगे जो कि हेंड मेंड करम मसाला है बहुत ही बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे और हम इसे जो है मिक्स कर देंगे अच्छे से अपने पूरे मसाले फ्राई कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम इसे अच्छे से फ्राई करके मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम इसमें जो हमने टमाटर कट करके रखा तो वो एट कर देंगे जिससे यह हमारे बसाल है और टमाटर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से mix करने के बाद हम इसमें अपने मीठे के लिए गुर्ड जो हमने रखा था उसे add करेंगे और इसके बाद जो है जो हमने खटा यह अपनी बूगों कर रखी दी उसे हमने खलवत्ते में कूट लिया है और इसे add कर दिया आप चाहे तो इसे mix में भी पीस कर add कर सकते हैं तो हमने खलवत्ते में कूट के add किया है इसके बाद थोड़ा सा पानी add किया है जिसे हमारे बसाले गुर्ड और खटाई तीन अच्छे से mix हो जाएं इसे अच्छे से मिला लेंगे इसे अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें जो है इसे अच्छे से fry कर लिया है इसके बाद हम इसे थोड़ा सा पानी add करेंगे जिससे है जो हमारा कद्दू थोड़ा सा ग्रेवी टाइप में बन जाए थोड़ा सा पतले टाइप में बन जाए कि ठीक नहीं अच्छे लगता कद्दू कद्दू जो है थोड़ा सा रसीले पन पर ही अच्छा लगता है इसके लिए हमने थोड़ा सा पानी अट किया है मिनिम हमेरे इख लशे दो एक बाइल कर देंगे फिर सब्च अच्छ में चलुंगे यह का अच्छ लेक्ष समय में हमार छोगी है कैसित वह गहां क्याओ KT10 Et运ल है करेंगे कस्तुरी मेथी है करेंगे Dog करणे के भाद है इसमें बहुत अच्छा प्लेवर आता है हमारी सबझी में हमने साइड कर नहीं करने पर इसमें एच्छा प्लेवर हादाः हैं प्लेवरं करने पर गभण इंग Ba मिलता में मुद्ध इसके लिए हमने टास्ट मैज़ की हैм है और इसके बाद इसे हम अपने से अलक सा गरम मसालच करेंगे छे इस इलप फलिवर अच्छा आएगा और हमारा जो है यह बाहर का गरमाजले इसे जो फलिवर नीया आता हैं और धर के रसम पर मसारे से प्लेवर बहुत अच्छा आता है और ये अलमस्ट डन है तो फ्रेंट्स आप ये बंडारे वाला खटा मीठा कद्दू बना कर ट्राय करें और हमें करेंड करके बताएं कि आपको हमारा ये कद्दू पसंद आया कि नहीं और इसे बच्चे भी भी ट्राय करें ट्राय करके हमें रिव्यू जरूर दें इंजॉय दिस रेसिपी एंड थैंक यू और और हमारे चैनल पर नहीं आये हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन प्रेज करें और हमारे वीडियो पसंद आये तो लाइक एंड शेयर जरूर करें